हेलो दोस्तों, welcome to my channel plant for gardening में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो आज मैं लगाने जा रही हूँ cutting से तैयार plant को reporting करने जा रही हूँ और ये मेरे दोनों plant cutting से तैयार हैं और ये फाइकस का है, वेरीगेटेड फाइकस, और ये क्रोटोन का है। ये दोनों plant मैंने cutting से तैयार किया है और आप देख सकते हो इनकी ग्रोथ कितनी अच्छी है। इनकी cutting जब मैंने दोस्तों लगाया था तब मैंने वीडियो डाला था। अगर आप जानना चाहते हो मैंने कैसे लगाया है, किन चीज़ों की ज़रूरत होती है cutting लगाते समय, तो आप लोग मेरे चैनल पे जाके इसका फुल वीडियो देख सकते हैं। तो आज मैं इनकी reporting करने जा रही हूँ क्योंकि ये बहुत छोटे से पॉट में लगे हैं और मुझे इनकी ग्रोथ को बढ़ाना है। और ग्रोथ जब ही बढ़ती है जब हम छोटे पॉट से बड़े पॉट में plant को शिफ्ट करते हैं। तो ये मेरा क्रोटोन का जो plant है ये मुझे बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही प्यारा लगता है। और ये मैंने पेंट के डिब्बे में लगा रखा है, जो छोटा पेंट का डिब्बा आता है उसमें मैंने लगाया था। इसकी ग्रोथ अच्छी हो रही है और ये दोनों plant बहुत ही खूबसूरत हैं। ये लीव्स लविंग plant हैं और इनकी पत्तियां इतनी खूबसूरत हैं, आप देख सकते हो। इसमें येलो कलर की छींटें पड़ी ही रहती हैं, जैसे लगता है पेंट गिरा हुआ है। तो इस तरह से इसकी जो है खूबसूरती देखने में अच्छी लगती है। और फाइकस का plant जो होता है, फाइकस में बहुत सारी वैरायटी आती हैं। ये मेरे पास वेरीगेटेड फाइकस है जो कि पत्तियां बहुत खूबसूरत हैं। तो मैंने दो पॉट ले लिया है और ये मैंने घर में बनाए हैं। जो डिब्बे खाली पड़े रहते, बेकार से होते हैं, टूट जाते हैं, तो उनका भी यूज़ हम कर ही लेते हैं plant लगाने में। तो ये दो डिब्बे मैंने एक ही डिब्बे को दो काट के मैंने बना लिया है। और ये मेरे लिए तो बेकार ही था क्योंकि टूट चुका था। और मैंने इसमें ड्रेनिंग सिस्टम भी अच्छा बना दिया है, देख सकते हैं आप लोग, छेद कर दिए हैं बहुत सारे, एक दो नहीं बहुत सारे कर दिए हैं, ताकि इसमें जो है कोई प्रॉब्लम ना हो plant को लगने में, क्योंकि प्लास्टिक है, प्लास्टिक थोड़ा प्रॉब्लम करती है। और ये मैंने मिट्टी तैयार कर लिया है। मिट्टी में मैंने जो है एक भाग राइस खस्क मिलाया है, एक भाग garden सॉइल है, एक भाग गोबर की खाद है, एक भाग बालू मिट्टी है। और इसमें मैंने अभी कोई फर्टिलाइज़र नहीं डाला है, इन्हीं चीज़ों को मैंने मिला लिया है। राइस खस्क मैं इसलिए मिलाती हूँ क्योंकि plant को कैल्शियम की भी बहुत ज़रूरत होती है और कैल्शियम मिलने पे plant हेल्दी बनता है, इसीलिए मैं हर plant में राइस खस्क ज़रूर मिलाती हूँ। और दूसरी चीज़ ये, इसको डालने का फ़ायदा ये होता है कि मिट्टी भी जो है वो बहुत ज़्यादा वेल ड्रेन बन जाती है।
मिट्टी को अच्छी तरीके से साफ़ कर लेना है। इसमें बहुत सारी चीज़ें इस तरह की पड़ी रहती है, इस तरह की, ये देखिए, इस तरह की चीज़ें हटा देना है ताकि plant की जो रूट्स हैं वो उनको कोई प्रॉब्लम ना हो और वो अच्छी तरीके से ग्रोथ कर सके। तो मिट्टी में मैंने बहुत सारी चीज़ें नहीं मिलाई है, यही तीन चार चीज़ें मिलाई हैं, बालू मिट्टी है, garden सॉयल है, राइस खस के और गोबर की खाद, यही चार चीज़ें मैंने मिलाई है। क्योंकि क्रोटोन का जो plant होता है, जो फाइकस होता है, वो थोड़ा सा वल्ड्रेन मिट्टी में लगाया जाता है, लेकिन बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं मिलाई जाती हैं। लीव्स लविंग plant है, इसलिए बहुत ज़्यादा खाद भी नहीं डाली जाती, इसमें नाइट्रोजन की ज़्यादा ज़रूरत होती है क्योंकि पत्तियाँ, पत्तियों के लिए हम ये plant लगाते हैं। इस तरह की गिट्टियाँ भी आपको हटा देना है। तो इस तरह की गिट्टी मिले तो हम इसमें डाल देंगे ताकि जो है नीचे इसका ड्रेनिंग सिस्टम अच्छा बन जाए। तो इन्हीं सब चीज़ों को मिला के मिट्टी को मैंने तैयार कर लिया है और सच मानिए बहुत अच्छी मिट्टी तैयार होती है, लेकिन जिससे गिट्टियाँ होती हैं गमले में नीचे हम लोग डालते हैं छोटी छोटी गिट्टियाँ, वो भी कभी कभी मिट्टी में मिल जाती है इस तरह की, तो वो भी आप यूज़ कर सकते हो। ड्रेनिंग सिस्टम जहाँ गमले में होता है नीचे हम लोग डाल देते हैं, पहले छोटी छोटी गिट्टियाँ ही बहुत सारी डालते हैं, उसके बाद में मिट्टी डालते हैं। तो पहले मैं गिट्टी बीन लूँगी ताकि जो है नीचे हमें, क्योंकि मैं बालकनी में बैठी हूँ और टेरिस पे गिट्टियाँ हैं, अब जाने में थोड़ा आलस आ रहा है, इसीलिए जो है मैं इसी में से ढूंढ के डाल दूँगी। थोड़ा सा नीचे राइस खस भी डाल दूँगी ताकि जो है ड्रेनिंग सिस्टम इसका अच्छा बना रहे। ये मिट्टी जो मैंने बनाई है ये बहुत सारे plant में भी काम कर सकती है, आप लोग इसी तरह मिट्टी बना के रख सकते हैं। और वैसे मिट्टी बनाने का तरीका जो है मैंने वीडियो इस पे बनाया है अलग से, आप जाके मेरे चैनल पे देख सकते हैं कैसे मिट्टी बनानी है। देखिए कोई भी plant हो सबकी मिट्टी अलग-अलग बनानी पड़ती है। बहुत से plant ऐसे होते हैं जिनकी मिट्टी एक ही तरीके की बनाई जाती है। तो क्रोटोन और फाइकस को मुझे लगाना है तो मिट्टी मैंने तैयार कर लिया है इन्हीं सब चीज़ों को मिला के, आप देख सकते हो। तो सबसे पहले करना क्या है, मिट्टी को बहुत अच्छे से साफ़ करना है आपको। अगर मिट्टी पुरानी यूज़ करते हो तो धूप में डालना है और जो है उसके बाद में आपको जो है यूज़ करना है उसको मिट्टी को, ताकि उसमें जो फंगल हो वो हट जाए। तो सबसे पहले ये राइस खस्क लेंगे, इसमें डालेंगे, एक लेयर डाल देंगे ताकि जो है नीचे पानी ना रुके। दोनों में इसी तरह डाल लेंगे, उसके बाद में हम मिट्टी भरेंगे। तो पहले इसको एक लेयर तक डाल लेंगे। और मैं हमेशा बताती हूँ कि जो राइस खस्क होता है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और फिर मिट्टी डालेंगे इसमें, इस तरह से मिट्टी भर देंगे, लमसम आधा भर देंगे, आधे से थोड़ा सा ज़्यादा। आप लोग देख सकते हैं ये पॉट भी बहुत अच्छे तैयार होते हैं। आप लोग इसी तरह बेकार चीज़ों का पॉट बना सकते हो, कलर भी कर सकते हो। मैं तो कलर नहीं करती हूँ क्योंकि जो है कलर में बहुत टाइम जाता है, इसीलिए मैं नहीं करती हूँ, ऐसे ही लगा देती हूँ। तो आधा भर लूँगी, आधे से थोड़ा ज़्यादा दोनों में भर लूँगी। और दोनों में स्पेस बहुत है, बहुत अच्छी तरीके से ये ग्रोथ करेंगे।
आगे वीडियो भी मैं इस पे डालूँगी, आपको दिखाऊँगी। तो घर की जो बेकार चीज़ें होती हैं तो इस तरह से हम यूज़ कर लेते हैं, जैसे डिब्बे हैं, बाल्टियाँ हैं, जो पुरानी हो, टूटी हो, थोड़ा सा यूज़ हो जाती हैं। तो इस तरह से दोनों पॉट में भर लेंगे, उसके बाद में हम plant को निकाल के इसमें लगाएंगे। तो सबसे पहले करेंगे क्या, इसको लगाएंगे। ये है क्रोटोन और आप देख सकते हो cutting से भी कितना खूबसूरत plant तैयार होता है। तो इसको निकालने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा लिटा के हल्का सा थपथपाएंगे और तब ये आराम से निकल आएगा। और ये मैंने cutting से ही तैयार किया, इस पर वीडियो पूरा आपको मेरे चैनल पे मिलेगा। तो ये आसानी से देखिए रूट्स भी बहुत अच्छी निकल आई हैं। बहुत ज़्यादा ग्रोथ इसलिए नहीं कर पाया क्योंकि इसमें स्पेस कम था, इसीलिए मैं सोची कि जो है थोड़े बड़े पॉट में इसको लगा दूँ मैं। तो इस तरह से आपको रख देना है। एक बात का ध्यान रखना है, इसकी जो रूट्स हैं वो डैमेज नहीं होनी चाहिए क्योंकि ये cutting से तैयार है और अभी बहुत ही ज़्यादा नाजुक है। इसकी रूट्स अगर टूट जाएंगी या डैमेज हो जाएंगी तो plant मर जाएगा, लगेगा ही नहीं। तो इसीलिए बहुत केयरफुली आपको ये काम करना है। तो इस तरह से मिट्टी डाल देना है, सारी सभी तरफ डाल देना है। और जो लीव्स लविंग plant होते हैं दोस्तों, उनको नाइट्रोजन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। जैसे कि आप गोबर की खाद डाल सकते हो, अगर गोबर की खाद नहीं मिलती है तो आप लोग डीएपी भी डाल सकते हो इसमें। तो दूसरा वाला भी हम ऐसे ही निकाल के शिफ्ट कर देंगे। ये देखिए, इसको कुछ भी नहीं करेंगे, बस ऐसे कि हल्का सा पानी मैंने पहले से डाल दिया था तो ये आराम से निकल गया। इसको ऐसे ही रख देंगे हल्का सा, ऊपर से मिट्टी डाल देंगे। अभी हम आपको इसका मदर plant भी दिखाएंगे। तो इस तरह से इसको शिफ्ट कर देंगे, मिट्टी को अच्छे से दबा देंगे और मिट्टी आपको जो है एक इंच थोड़ा खाली करके ही छोड़ना है। तो इस तरह से, क्योंकि पानी डालेंगे तो मिट्टी अभी नीचे बैठेगी। तो ये देखिए, ये दोनों plant मैंने शिफ्ट कर दिया है, जिसमें मिट्टी कम लगे आप डाल सकते हैं, बाद में भी डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो, तो ये देखिए, इसमें स्पेस अच्छा है, इसमें ग्रोथ भी बहुत अच्छा करेगा और इसकी जो रूटिंग है वो भी अच्छी तरीके से होगी। तो सबसे पहला यही स्टेप होता है इसमें कि आप reporting करें तो मिट्टी वेल ड्रेन बनाइए, किसी भी plant की बनाइए, मिट्टी वेल ड्रेन होती है तो plant बहुत हेल्दी होता है, उसकी रूट्स को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए फैलने में। तो मैंने इसमें दोनों में शिफ्ट कर दिया है और ये वेस्टेड डिब्बा था इसीलिए मैंने इसको दो बना लिया था बराबर के, और देख सकते हैं कितने अच्छे लग रहे हैं, कितनी अच्छे तरीके से इसमें शिफ्ट हो गए हैं। ये देख सकते हैं आप, नीचे ढक्कन भी लगा हुआ है। तो इस तरह से भी आप जो है अगर गमला नहीं ला पाते हैं तो आप इस तरह के पॉट बना सकते हैं। ये plant मेरा बहुत हेल्दी है, बहुत अच्छा निकला है और cutting से बहुत इजी टू ग्रो plant है। आप इसकी cutting जो है बारिश में लगा सकते हो या फिर उधर नवंबर दिसंबर में भी लगा सकते हैं, उस समय भी इसकी cutting चल जाती है। ये समर सीजन के दोनों plant हैं, ये लीव्स लविंग plant हैं और इनको हल्की सनलाइट में रखा जाता है।
अभी मैं आपको दिखाती हूँ इनके मदर plant जो कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हैं। ये देखिए फाइकस, ये फाइकस है, इसी की मैंने cutting जो है लगाई थी और आप देख सकते हैं इसकी ग्रोथ कितनी अच्छी हो रही है। ये गमले में लगा हुआ है, बालकनी में रखा है। तो अब चलते हैं, दिखाते हैं आपको क्रोटोन का मदर plant जिससे मैंने cutting लिया। ये है, ये क्रोटोन का है और क्रोटोन का मदर plant है जिसकी मैंने cutting लगाई थी। तो ये दोनों plant बहुत सुंदर, बहुत हेल्दी हैं और आप देख सकते हो कितने हरे भरे हैं। तो इससे मैंने cutting निकाल के लगाई थी पिछले साल, तो मैंने इस बार इसकी reporting किया है। ये दोनों plant मेरे बहुत अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं, लेकिन विंटर सीज़न में थोड़ा स्लो करते हैं, उसमें बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं होती है। तो अब मैंने इनको शिफ्ट कर दिया है इस सीज़न में, क्योंकि इनका सीज़न है, समर सीज़न है, तो इस समय इनकी ग्रोथ भी बहुत अच्छी होगी और इसकी जो रूट्स है वो भी बहुत हेल्दी होंगी। इंडोर plant में आप प्लास्टिक का गमला ले सकते हैं, मैंने हमेशा बताया मिट्टी का लीजिए, लेकिन इंडोर में आप ले सकते हो क्योंकि वो थोड़ा छाँव में रखा जाता है। तो अब मैं पानी डालूँगी इसमें और इनको थोड़ा सा शेडी एरिया में रखूँगी जहाँ पे थोड़ी सी धूप, हल्की सनलाइट इनको मिले और बहुत ज़्यादा इनको जलने वाली धूप ना मिले। इस समय दोस्तों बहुत ज़्यादा धूप होने लगी है, इसलिए इसको धूप में नहीं रखना। इंडोर जो भी plant होते हैं उनको घंटे दो घंटे की सनलाइट तो बहुत ज़रूरी होता है देना, इसीलिए मैं इनको थोड़ा बालकनी में रखूँगी जहाँ पे सनलाइट कुछ ही घंटों के लिए आती है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, बहुत अच्छी तरीके से मैंने reporting कर दिया है और इनको शेडी एरिया में रख दूँगी। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा आप लोगों को, आप कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगा हो थोड़ा सा भी तो आप लाइक कमेंट शेयर कर दीजिए ताकि बहुत सारे लोगों को जानकारी मिले, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं इसी तरह की जानकारी लाती रहूँ और आप तक पहुँचाती रहूँ और आप लोग अपने garden में ज़रूर यूज़ करिए। तो चलती हूँ, मिलती हूँ अगले वीडियो में कोई नई जानकारी के साथ, कोई नया टॉपिक को लेकर दोस्तों। तब तक के लिए आप अपना बहुत सारा ध्यान रखें, बहुत सारा ख्याल रखिए। तो ओके फ्रेंड, बाय।